नमस्कार दोस्तों, ग्रेट टेलेंट में आपका हार दिख स्वागत है। आज के वीडियो का सिर्षक है हिंदी सुविचार और लाइफ। एक सुविचार के आधार पर कुछ जीवन की तस्वीर को उजागर करने की कोशिश की गई है। क्या हमारा जीवन हमारी जरूरतों के दाइरे तक सिमीत रह गया है या फिर इसके आगे भी कुछ है जो हम नहीं जानते हैं। आईए इस वीडियो के जरिये जानते हैं जीवन की कुछ बाते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। दम्यवाद। अंतरमन से करे आत्मिक स्वरुप कानुभव मिलेगी अभार खुशिया। लोग अलग अलग तरीकों से खुशिया ढूंडने की कोशिश करते हैं। कुछ इसे धन दौलत और दुन्यवी चीजों में ढूंडते हैं। तो कुछ इसे यश और प्रसिद्धी में पाना चाहते हैं। अधिकतर लोग अपनी इच्छाओ की पूर्ती के द्वारा ही खुशिया प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। हमारा जीवन ऐसे ही गुजरता चला जाता है। जिसमें हम एक के बाद एक अपनी इच्छाओ की पूर्ती करने में ही लगे रहते हैं। समस्या यह है कि हमारी इच्छाओं का कोई अंतर ही नहीं होता जब हमारी एक इच्छा पुरी हो जाती है तो हमारे अंदर दुसरी पैदा हो जाती है जब वह भी पुरी हो जाती है तो हमारे अंदर कोई और इच्छा उत्पन्न हो जाती है उसके बाद फिर कोई अन्य इच्छा जाग जाती है इस तरह हमारा जीवन गुजरता चला जाता है यह सच है कि आधुनीक संस्कृती हमारे अंदर नई-नई इच्छाओं को पैदा करती है हम पोस्टरों, हौर्डिंग्स, टिवी और रेडियो पर रोज नए-नए विग्यापन देखते सुनते हैं यदि हम इन चीजों पर विचार करें तो पाएगे कि ये हमें बेस्थाई खुशिया नहीं देती जिनका हमसे वादा किया जाता है हम थोड़े समय के लिए जरूर इनसे खुशी हासिल कर लेते हैं लेकिन इनके खो जाने या नश्ट हो जाने से या रिष्टे नातों के तूट जाने या दुर हो जाने से हमें बहुत ही दुख और पीडा सहन करने पड़ती है इसलिए अवश्यक्ता है सही प्रकार के इच्छा रखने की युगो युगो से संत महापुरुस यहीं बताते चले आये है कि सच्ची खुशी हमें अवश्य मिल सकती है लेकिन उसे हम केवल अपने अंतर में पा सकते हैं अगर हम बाहरी दुनिया में उसे ढूंडेगे तो हमें निराशा ही हाथ लगेगी यदि हम इस भावतिक संसार में संपूनता की तलाश करेगे तो वह हमें कभी भी नहीं मिलेगी सच्ची खुशी पाना इतना भी कठिन नहीं है जितना हम सोचते है स्थाई खुशी हमें अवश्य मिल सकती है यदि हम उसे सही स्थान पर खोजे और वह सही स्थान है हम खुद स्वयम यदि हम अपने अंतर मन में सच्चे आत्मिक स्वरूप का अनुभव कर लेगे तो हमें इतनी अधीक खुशिया और प्रेम मिलेगा जो इस संसार के किसी भी इच्छा की पूर्ती से हमें नहीं मिल सकता अस्तू आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा अगर पसंदाया हो तो लाइक और कॉमेंट्स जरूर कीजिए आपके सुझाव का इंतजार रहता है अपने दोस्तों में इसे शेर अवश्य करे दुसरे नए खयाल के साथ नए वीडियो को लेकर प्रस्तुत रहूं तब तक अपना खयाल रखीगा धन्यवाद